नमस्कार आप देख रहे हैं बड़ी बहस मैं हूँ आपके साथ आलोग विधान सबा के मानसूल सत्र का काउंटडाउन शुरू हो चुका है गुरुवार से शुरू होने वाला सत्र भी पिछले सत्रों की तरह ही सत्तापक्ष और विपक्ष के बीच खीचतान का गवाबन सकता है हलाकि मंगलवार को हुई सर्वदलिय बैठक में विपक्षी दलों ने सदन सुचारों रूप से चलाने में पूरे सहयोग का भरोसा दिया लेकिन हंगामा होना तैम आना जा रहा है दिवरिया कांड कानून विवस्था किसानों की बधाली जैसे तमाम मुद्दों पर विपक्ष सरकार को घेरने के लिए एक जुठ है मांसुन सत्र की अवधी कम रखने पर विरोधी दल पहले ही नाराजगी जता चुके हैं उनका आरूप है कि सरकार विपक्ष का सामना करने से कत्रा रही है कॉंग्रेस विधान मंडल दल नेता दोसी तरफ सरकार भी विपक्ष से निपटने के लिए तयार नजर आ रही है यूपी विधान सवा का मांसून सत्र 23 अगस से शुरू होने जा रहा है ये सेशन लगबग एक हफते तक चलेगा इस दोरान सदन में सरकार अनुपूरक बजट पास कराएगी बजट सेशन में योगी सरकार ने 4,28,000 करोड का मेगा बजट पेश किया था साथ ही वो विधेव भी सदन में पेश होंगे जो जनता से सीधे जुड़े हैं और जिसे पूरा करने का वादा पार्टी ने लोगों से किया था केविनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौरे का कहना है कि विपक्ष भले ही सरकार पर आरोप लगाए लेकिन हकीकत यह है कि जितना काम सरकार ने किया है उतना आज तक कभी हुआ ही नहीं और सरकार ने विपक्ष यहंगामे से निपटने के भी इंतजाम किये हैं साथ ही साथ एक सगर न भियान चला करके शोगी मानी मुख्यमंत्री जी की मनसा है कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज हो कानून की हनक हो और कानून का हाथ अपराजियों किरिवान तक पहुँचे वो फ्रारम हो गया है सरकार के अपने दावे हैं तो विपक्ष ने भी अपनी तयारी कर ली है देवरिया के बाद प्रताबगड की घटना ने विपक्ष को बैठे बिठाए सदन में सरकार को गेरने का मौका दे दिया है इसके अलावा कानून विवस्था का मुद्धा लगातार सरकार के लिए संकट पैदा कर रहा है इतना ही नहीं लगातार योगी सरकार में ब्रेश्टाचार बढ़ने के भी आरोप लग रहे हैं शिपाली आदव ने सीम से मुलाकात करने के बाद कहा था कि इस सरकार में करप्शन दस गुना बढ़ गया है ये कुछ ऐसे मुद्ध है जो सत्र के दोरान योगी सरकार की मुश्किलें बढ़ा सकते हैं सरकार का सबसे पहले बादा कि आता की वेश्टा-चार को हटाएंगे तो और भेटा चार कम से कम कम से कम तस्गुना बढ़ा है पूरे पेदेश में जो दिवरिया में कांज हुआ है उसकी जाँच पर सरकार ने जो सिवियाई की जाँची सिफारिश की है हाई कोड के विश्वास ने उसने का उनके नेतरत में सिवियाई की जाँच होगी तो सरकार अपनी संदिक जो अपनी लिष्ठा है उसको देख ले सुनिश्चित कर ले कि वो किस प्रकार से कोट की निगाहों में है और जब इसको पूरा कर ले तब उसके आद बागी चिजों की बात करें इनके कारकाल में जितनी जगन ने घटनाय हुई छात छात्राएं सुरच्चित नहीं कोई ब्यापारी सुरच्चित नहीं और महिलाएं बाली का सररक्षण ग्रह में सुरच्चित नहीं सरकार के सररक्षण में महिलाएं सुरच्चित नहीं सरकार को भी इस बात का आभास है कि विपक्ष देवरिया समेत कई मुद्दों पर उसे घेरने की तयारी किये बैठा है शायद यही वज़ा है कि इस बार ये सेशन जादा लंबा चलाने की मूड में सरकार नहीं है लेकिन इतना तय है कि अगर सदन हंगामे की भेट चड़ेगा तो इसका नुकसान प्रदेश की आमचंता को ही होगा लखनव से अनुभव शुक्ला की रिपोर्ट लाइफ टुडे मांसून सत्र के हंगामेदार रहने की पूरी संभाबना है विपक्ष जहां सत्ता पक्ष को कई मुद्दों पर घिरने की कोशिश करेगा तो मैं इस सत्ता पक्ष भी विपक्ष के हम लोगों को करारा जवाब देनी की लिए ते आरे बहस को आगे बढ़ाएं उससे पहले सत्र को लेकर सत्तापक्ष और विपक्ष का क्या कहना है ज़रा सुन लेते हैं इंत्तर प्रदेश में आज कानून बिवस्था बत से बत्तर है अराजक्ता का माहौल है अभी व्यक्ति की आजादी समाप्त हो गई है कोई भी व्यक्ति अगर मुद्दो को समस्याओं को लेके सडकों पर प्रदर्सन कर रहा है तो लगातार ताना साहिर वहिया अपनाते हुए भारती जनता पार्टी की सरकार उसे लाठियों से पीट कर जेल भीजने का काम कर रही है आज जिस तेजी के साथ लड़कियां छोटी छोटी बच्चियों के साथ बलादकार की घटनाय आ रही है उन बिस्यों को लेकर हम विधान सभा में सरकार को घेलने का काम करेंगे गन्ना किसानों का एक भारी बकाया जो लगभग साड़े तेरा हज्जार करोन रुपया है उस मुद्दे को लेकर भी हम सदन की पटल पर रखकर सरकार को घेलने का काम करेंगे दूत करता हूँ कि सरकार सत्र को चलाना नहीं चाहती। दूसरा जो कम समय का सत्र है इसमें आज प्रदेश की अनेक समस्याएं हैं। कानून व्योस्था की स्थिती बद से बत्तर होती जा रही है। महिलाओं के खिलाप हत्याचार कम से 28-30% की बृद्धी हुई है। लूट और डकैती में भी भारी बृद्धी हुई है। ये सारे कानून व्योस्था के जो मामले हैं उसको भी हम लोग सदन में उठाने का काम करेंगे। तो ये सत्र नहीं आसां बस इतना समझ लीजिए। अगर हम ये बात कहें तो शायद कोई अतिश्योक्ती नहीं होगी। लेकिन कुल मिलाकर के राजनितिक दल अब कहीं न कहीं समझ रहे हैं कि अगर सत्र में कुछ चर्चा होगी, कुछ चीजों पर अगर मंधन होगा तो कुछ चीजें बेहतर होगी। क्योंकि अगर सत्र बात करें इस पूरे मामले में कि अगर किसी कारवाई नहीं होती है, सहमती नहीं बनती है, तो पैसा आंग जनता का ही लगता है। ऐसे तमाम सारे सवाल हैं जो आज हम आई हुए महमानों से जानने और समझने की कोशिश करेंगे, चुकि सवाल सीधे तोर पर हम और आप से जुड़ा हुआ है मेरे साथ जो महमान जुड़े हैं सबसे पहले आए गए महमानों से परिशे करा देते हैं बीजे पी की तरफ से अमित तिवारी जी है इमारे साथ कॉंग्रिस की तरफ से अंशु Awasthi जी है समाजवादी पार्टी की तरफ से आलोग तिरपाथी जी है और वरिष्ट पत्रकार प्रभात तिरपाथी जी है आप सब महमानों का बहुत-बहुत स्वागत है और चुकि आज हम चर्चा कर रहे हैं मन्थन कर रहे हैं कि जो मांसून सत्र है वो किसी तरीके से बहुत छोटा स रूप से मढई हो सकता है समाजवादी पार्टीय है समाजवादी पार्टी की तरफ छे तरफ से हमारे साहथ तिर पार्ठी जी है। अलोग जी विधान सबा के मांजून सत्र का काउंडाउन शुरू हो चुका और गुरूबार से शुरू होने वाले सत्र भी पिछले सत्रों की तरह ही कहीं न कहीं गर्माहट ला सकता है लेकिन मेरा सवाल आप से यह है कि इस बार किन-किन मुद्दों को आप लोग उठाएंग इसको बार-बार महामहिम राजिपाल जी हो या इनके तमाम मंत्री गण हो जो कहा करते हैं कि मेरी कानून ब्युस्ता में सुधार आ रहा है सुधार आ रहा है एक जीता जाता हूं धराण है आज ही मैंने पेपर में देखा और फेस्बुक तमाम ट्विटर हैंडल्स पर भी अच्छित नहीं है राजिपाल गवर्न हाउस के गेट पर लूट हो जाती है एक गाइड की हत्या हो जाती है उसके परिवार को सरकार बात दो लाग रुपए दे करके पल्ला जाड़ लेती है उस परिवार का कैसे लिर्वान होगा अच्छा लोग जी यह और बता दीजे कि मतलब यह मुद्दे उठाएंगे मतलब ऐसा तो नहीं कि इससे पहले के जो सत्र थे उसमें आप लोगों ने एक पैरलर विदान सबा लगा ली राजिपाल के उपर आप लोगों ने कागस की गोलिया फेकी यह सब तो नहीं करने का विचार है यह तो चलो मुद्दे होगा चर्चा होगी अगर सरकार हम विपच्च की बात सुनना चाहेगा तो विपच्च सुनाएगा अगर सरकार विपच्च के साथ अपना रवया ठीक नहीं रखेगा तो विपच्च भी मद्बूर है विपच्च करें क्या विपच्च तो जनता की चीजों को लागा आपके साम पहली बात तो ये कि आप देखिए कि इतिहास में ऐसा कम हुआ होगा कि इतने कम समय का सत्र रखा गया है कल श्रद्धे अटल जी की श्रद्धाजली सभा करके सवत्रिस्तगीत हो जाएगा परसों उसकी तैयारी को लेकर सत्रिस्तगीत रहेगा उसके बाद सनिवार रविवा चार दिन तो ऐसे निकल गया आप संग्रसरकार की गंभीरता समझ सकते हैं और कितनी तेजी से ये भाग रहे हैं चर्चा से इस पर भी देख सकते हैं देखे चार आहम मुद्दे हैं उत्तर-प्रदेश में चाहें वो इंफ्रास्ट्रक्शर की बात हो रोजगार की बात हो अपराद को लेकर हो या जो रोजगार देने की बात हर मोर्चे पर जो भी इन्होंने बादे किये थे किम 7 लाख रोजगार देंगे 5 साल में यानी 14 ल बलादकार और हत्या के मामलों में इजाफा हुआ और यहां तक हथ यह है कि कोई महिला मुख्यमंत्री के पास आती है उसको सुनवाई नहीं होती वह वापस जाकर फांसी लगाती है एक बाप को जान देनी पड़ती है और अपनी बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए आज भी आरोपी विधाय को जिसको CBI ने चाशीट की आरोपी पाया बीजेपी ने आज भी उसको अपने संग्ड़नात्मक इस तरह पे कोई कारवाई नहीं की उल्टा यह जो भी बलादकार के आरोपी हैं के पूरु ग्रहमंद्री मैंनाम लूंगा चिनमैनन सरसुती महराज उनके यह मुकदमे वापस लेने में मस्त बेस्थ है और मुक्यमंत्री जी सिर्फ किस तरीके से कारिक्रम तो यह जो जन्ता की बड़ा मुद्दा है महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा है और शेल्टर हो में जो भी कुछ हुआ हो में अधिक रहने का मामला है ऐसे तमाम सारे माम क्योंकि मुद्दे अब उन्हों ने बता दिये लाइन और मुद्दा सबसे ज्यादा प्रमुक्ता से उठाया जा रहा है बात करें महिलाओं की सुरक्षा का लेकर के उसको जवाब आप लोगों को देने ही देना है बूमी अधिग्रेंट का जवाब देना है बार का मामला उसको भी देना है शेल्टर होंस में जो भी कुछ हुआ देवरिया कान कानून विवस्था किसानों की बधाली जैसे तमाम मुद्दों पर विपक सरकार को घेने की तयारी करेगा और यहां पर भी बताया अंशु जी ने और अलोग जी ने आप लोग किस तरीके से क्या आ रही है कि अलोग जी कल सवर्दली जब बैठक हुई है उसमें हमारे मंत्री मानी सुएस खना जी ने साफ कहा कि हम विपक्च से चाहेंगे कि तथ्यों के अधार पर अपनी बात रख रख है सरकार पूलिश के से तयार है विपक्च के हर बात का जवाब देने की लिए अपनी पहली बात करते हैं मैं आकलों के साथ बैठा हूं आज मैं यह नहीं कहता है कि हमारे हाँ कानून वेवस्ता पूरी तरह किसे हमने कंट्रोल कर लखी है अपनी बात पूरी करने दीजे 2016 का जो हमने मार्च तक कर लिया है समाजवादी पार्टी में जकरती 157 पर अपर अलोग जी सवाल सवाल करें थे तो हम हर तर्के की बात का जवाब देने के लिए तक नहींत कर dışरें rare वुपक्ष की भूमका में, चलिए, वुपक्ष की भूमका में, आप मैं प्रभाद जी के पसर में आ रहा हूँ, प्रभाद जी मैं आप से समझने की सरा कोशिश करूँगा, चोटी मंगल वार को एक सर्वदली बैठक हुई ती, जिसमें संसदे कार्यमंत्री और विपक्ष पूरा था और जिसमें उम्प्रकाश राजबर भी थे योग्यादितना और पूरे विपक्ष ने पूरी तरीके से आश्वस्त कराया है कि एक स्वस्त बहस होगी लेकिन हर बार तो यही होता है कि सर्वदली बैठक में होता है विपक्ष कहता है कि हम पूरा साथ देंगे सथ-बख्ष सरकार को खेड़ने के लिए काफी है लेकि अलोगी है सदन जो होता है सबसे बड़ी बात क्या है समझना चाहिए सरकार जब जो भी सरकार हो दिए कभी ये बिख्ष में थे ये सत्वा में थे और इस तरीके की नूरा कुष्टी होती है मैच्छिक्स होता है ये लोग सड़क पे संग्राम नहीं करते हैं सिर्फ सदन पे अपनी बात रखता है कि मैंने ये किया बिख्ष कहता है आपने कुछ नहीं कि अब जंगल राज एक कानून खराब है निश्चित तोर पे उत्तरबरेश की कानून पे उस्ता पे कल भारी अगामा होगा कल हो सकता है संद्रे अटरी जी को संदांजरी देने के बाद लेकिन असली जो बिदान सवार सत्र चलेगा और अनपूरक मजट आएगा ले 你是わ ast valora से वहां वहका है क्या होता है दिप्र? अव चिखति नथ सृठ हो जाता है मामला जिस मामले में रहती है चाहे वहो कुस्टा नवर में हो लक्रिशो नवर में लेकिन वह ब्यक्तियत कँजता दियो ऊतर पर कार्न से आज है उसमें अग्रिम जमानत का एक बिद्धिया के वो भी जो है सरकार पास करा लेगी और निस्री दोर्पार अन्पूरक बजट नेती है लेकिन मेरा ये कहना है कि आप बहस करें और बहस को स्वस्थ बनाए रखने के लिए सब्धा पक्ष की बिदारी है कि वह अपने जो कम ब ज़रूवत है और विपक्ष को सहयोग करनी की जरूवत है अब मैं जारा अमिर जी के पास आ रहा हूं अमिर ची आज आप और विपक्ष कानून विवस्था को लेकर के सीधा सीधा सवाल पूछ रहा है मैं बहुत पहले की बात नहीं कर रहा हूं नहीं मैं NCRB के आंकड़े की बात कर रहा हूं नहीं मैं कानून विवस्था को लेकर के जो आप लोगों ने चेड़ चाड़ का विरोध करने पर सरदना कस्वे में शुक्रवार कुसुबा मन्चलों ने घर में घुस कर दस्वी कक्षा के चात्रा और उसके परजनों पर हामला बुला ये एक मामला है मेरट का ये दूसरा मामला है लिसारी गाओं में जहां पर बेटी से चेड़ खानी का विरोध करने पर दबंगों ने पिता की चाकू से गोद कर हत्या करी और पुलिस ने अत्यारे को चाकू के साथ गिरफतार कर लिया अमिद जी अगर आप वो तस्वीर देखते जो लड़की है उसने खून से लिखाए कि साहब मुझे इस जो मुझे उलज़न हो रही है जो मुझे दिक्कत हो रही है जो मुझे असेहनी ये पीडा हो रही है उससे बचाईए बदायों का मामला देख लिजे बदायों के मुस क्यों ही सवाल उठाएगा बताएए जो घटना हिंहें हमके जतनी दीनकी किजाए कम है लेकिन कारवाई भी हो रही है अपरादी चाहे कितना भी प्रभास्रावशावियो सरकार नहीं जो करें प्रसासन नहीं जो कते छारों में वह ता था सर पिरीचली सरकार का चॉड़ हो प्रद्वादी चाहे जित्ता बड़ा हो उसका अस्थान जेल होगा उसका अस्थान तो कितने अपरादी अब तक भेज दिये जेल में फिर तो विपस्ट को यह मुद्द नहीं उठाना चाहिए एंकांटर खुले हो रहे हैं पिर तो अलो जी 7000 अपरादी एक साल में 7000 अपर करके का कि कौन से अपरादी मारे के पता ही नहीं चला यह तो एक महिला को जिन्दा जला दिया जाता है और यह सरकार हाथ पर हाथ रखकर बैठी आप समझ सकते हैं इनकी इनसे बस इतनी ही उम्मिद करिए कि जो अपरादी है उनके मुकदमे वापस लेने का काम जरूर हो रहा है शिच्छा मित्रों के साथ कहा था कि 90 दिन में हम आपको इस्थाई समस्या दे देंगा 16 महिने से जादा हो गए अनुदेश को को इस सरकार ने घोशना कर दी कि आपको हम 8450 रुपे से 17,000 देने जा रहे हैं आपको बता दूँ अपर 17 से और 18 शिच्छा मित्रों के हम यहां पर बात नहीं करेंगे वो जो पिछली सरकार ने जो परण परा डाल रखी है ना वह उसी को वर्तमान सरकार भुगत रही है अब तक वो शिच्छा मित्रों के हम बात नहीं करेंगे उसको एक अधिकार क्या पुलीस प्रसांजन पर जिस तर्यिस कारवाइग की गई यहां पुलीस प्रसांजनं पर कारवाई करके 가oman प्र कारवाई करके मनुब गिराने का काम नहीं किया जायरा अगर लाजिशन करेंगे तुछ बार्ठी नहटिन करेंगे तो लुख वुला दोसित liberty अई फिनमी पास रखिया ठीक है तीक है यह भुणा एनी बारिविता है टीकषिग है ठीक है अजय के एक सं Mao कर तो और अलोग जी राजनायतिक कार्कार्ता, पुलिस अधिकार्यों पर थपढ़ मानने का काम नहीं करता हमração क। वो सब पिश्री सरकार में सब देखा अरे इसका जवाब मुझे लगता है कि आपके गणबंदन के साथी अमिताब ठाकुर जैसे लोगों को किस तरीके से नेता जी ने धंकाया था यूटूब पे वो वीडियो वारल हुआ था जे आलोग जी इस बात को बखुबी सा मस्ते है अलोग जी इस सवाल का जवाब दीजे वो पिश्री सरकार में भी चीज़े सामने आई थी अमिताब ठाकुर को किस तरीके से वो वीडियो वारल हुआ था नेता जी ने भी अरकाया था कम तो यह परमपरा तो आप भी लोगों ने डालिये नहीं है वुसमें मैं आपको करके मैं इस बात को करना चाता हूं कि मिताब ठाकुर जी को मानी नेता जी ने अभी चार दिन पहले आई यो साब से इस बात को कहा है कि उसमें आवाज मेरी है मैंने समझाने की द्रश्चकोंड से उनको फोन किया था वो मुझे गारजियन मानते थे मेरी सरकार में अच्छे-च पूल जिसको यह कहते है कि जब यूट्याइब डालेंगे ना अवितार था अवाज नेता जी उसको आवाज सामने आएगी आपको भी सुनी जेगा अगर आप आप यह ना कहते है जिए जो काम किया आज तक कि किसी भी मतलत इतनी सरकारों में जिस भी बड़े नेता ने किस और नेता जी आएग कौन जेता जी कैसे बात करेंगे क्या बात करेंगे तो दॉनेता जी मैं बोल रहा हूं और तुम यह सब क्या कर रहे है तो मुझसे मिलना करके जांकर क्या मतलब है तो तो यह गार्जelles के अभी तुम हमें जानते नहीं हो आगा ना रिक ये सवाल कर बिपच्च के लोग साथ और बिचू है तो अब लेकिन निश्पक्ष रूप से निश्पक्ष रूप से प्रवाद जी आपने भी सुना होगा आपने भी उस केस को इस्टेडिक किया होगा आप बताएं सर प्रवाद जी मुझे लगथा है कि वो नेता जी की धंकाने की कोशि को बिच्व क्या आप बीटिशन के जो इस्टितिय प्रवर्श का नेता हो अब जो अधिकारी राजनेतिक दल के हिसाब से चंदे लगे हैं कही ना कहीं मुझे ने जब ये बात कही थी तो वह दोनों की जो बात बात हुआ कहीं ना कहीं मुझे मुलाइम सिंग को ये इगो हड़ दुआ कि मैं इतना बड़ा नेता हूं तो उनों ने का भी तुम मुझे जानते लियों तो ये सारी चीजे जाज का विसाय था और एक अच्छा ही है कि मुलाइम सिंग ने अपनी आवाज को स्वेम कहा कभूला कि ये मैंने कहा लेकिन कुछ पार्ट उन्होंने उसको हटा दिया धंकी की बात आई थी एक IPS के उपर लेकिन IPS को भी कही न कहीं अपनी मर्यादा का पालन करना चाहिए था ये बहुत विवात रहा पुरा और ये जाज का विसाय मैं इस पर नहीं जाओंगा हम लोग चर्चा कर रहा है सदन की हम लोग चर जो एक पत्रकार भी है इस पीकर है वो हिर्दयान दीख्षे जी जो बिधायक देखे एक सबका एक जाइम है उसना रवर होता है सबको पुछने का सवाल पुछने का अपना सवाल नगाते हैं जवाब होता है सद्दा पक्ष को भी चाहिए कि विभक्ष के कम लोग जो हैं अगर वो कोई जुलत मुद्धे सदन में रख रहे हैं तो उसमें गंभीटा से बिचाथे लेकर क्या होता है अक्सर लास्ट में मुखवत्री आते हैं कानून ब्रॉस्टा में आदा घंटे बोले और चले गए लेकिन पहले यह होता था आलोग जी कि अगर जो विपक्ष के ल आपको घेर रहा है तो कहीं ना कहीं आप उस कसोटी में आप अपने आपको कसी है कि पिपक्ष अगर आपको आईना दिखा रहा है कानून ब्रॉस्टा कराब है चाहे जेवरी या कांडो चाहे कुछ भी हो और सड़के घराब है पानी नहीं मिल रहा है गरीबों को बिजली नहीं मिल रही है या जो भी चीज़े है अगर विपक्ष रख रहा है तो आप उसको सब्सक्राइब पूर वक्स तुनिया है और विपक्ष रूप से बैस होनी चाहिए पर सवाल यही है कि अब कल की अगर बात करें तो विपक्ष भी पूरा कहीं ना कहीं एक जुट नजर आ रहा है कॉंग्रिस पियस पी और समाजवादी पार्टी और अगर विपक्ष एक जुट है तो कहीं ना कहीं कल की सदन की कारवाई में गडबंदन का अक्स भी दिखने वाला है इससे गुरेज नहीं किया जा सकता कुछ और चीज़ों को समझेंगे फिलाल एक ब्रेक के ल हंगामे का मानसून सत्र ब्रेक के बाद बड़ी बहस में आपका स्वागत है गुरुवार से शुरू होने वाला सत्र भी पिछले सत्रों की तरह ही सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच खींचतान का गवाब बन सकता है क्या ब्रेक में जाने से पहले तमाम सारे सवाल और जवाब हुए थे और बड उसले 24 घंडे की तस्वीर हो जो मामले सामने आए और विपक्ष भी यहां पर बैठा सबसे बड़ा मुद्दा इसी चीज़ को उठा रहा है लेकर इसको लेकर के अगर सीम योगी आदितिनात की बात करें तो उन्होंने कल एक अधिकारियों के साथ बैठा करी है और सीनियर लगाम लगाने की जरूवत है बिलकुल बार-बार हमारे बुक्मंत्री जी कहते हैं कि लगाम लगेगी चाहे जो अधिकारी होगा काम नहीं करेगा तो उसका चाहे जितनी भी उसके पास अपनी पकड़ो और पत्पे नहीं होगा तो अब बता दिजे कितने लोगों पर ऐस 14-15 साल से जो इन अधिकारियों की आदत बिगड़ी हुई है उसको सुधानियम थोड़ टाइम लगेगा नहीं तो आप 14 महीने हो गए है सर अब बहाना नहीं चलेगा अब लेकिन जो अप एच्छा में थी उत्ती कमी नहीं आई है आप आकड़ों को देखिए उसमें कमी आई है लेकिन हम उससे संतुष्ट अभी नहीं है हमाई सरकार संतुष्ट नहीं है कानून ब्रवस्ता भष्टा चार्ट तो अंशु जी अब आखिर ऐसी सरकार की मजबूरी क्या है विलाल देखिये मैं तो बहुत बिनम्रता से कहूंगा कि अधिकारियों की कारिशाइली जो 14-15 साल की बात की हमारे बीजेपी के साथ ही ने यही अधिकारी पिछली सरकार में थे हम तो NCRB की आंकड़ों पे जाते हैं लायन ओर्डर की बात हो रही है यही अधिकारी पिछली सरकार में भी थे उस समय अपराद कम होता था घटनाय कम होती थी तो आखिर आज आप अधिकारियों के जिम्में आप जब विपच में थे तब भी अधिकारियों को दोश देते थे शुरुआती छे महिने में सरकार गठित होने कि आप अधिकारियों पर मढते रहें 17 महिने हो गया आप कब तक अधिकारियों सारे अपनी नईया को पार लगाएंगे पहली बाद दूसरा देखे बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है उतर प्रदेश में इस सरकार के बनने के बाद ये महसूस किया जा रहा था कि निशित तौर से ब्रस्टा चार पे लगाम लगेगी समाज कल्यार विभाग में 10 करोन से ज़्यादा है का घोटाला हुआ और समाज कल्यार मंत्री कहते हैं इसको दबायर हो इसको उठाना मत तो इनके नेता सिर्फ बयानबाजी में हैं एक उपमुक्यमंत्री कहते हैं कि मा सीथा टेस्ट्यूब बेवी हैं मतलब काम पर ध्यान नहीं है यहाँ पर चलिए मुद्दों को लेकर के नहीं प्रभाद जी जिन युवाओं को रोजगार की अगर हम बात करें तो लगातार योगी आदितनाची ने भी कहा है कि पांच लाख रोजगार के अफ़सर हर साल सरकार देगी और लगातार जिस तरह के से बिसनस मीट हो रही है इन्वेस्टर समिट किया जा रहा है वन डिस्टिक वन प्रोडेक्ट एक योजना की सरकार दे चालू की और हर जिले में जहां-जहां जिनके जो उत्पात थे उस पे उन्हों ने उनको बढ़ावा देने की बात की सबसे बढ़ी चीद हो क्या होता है आपके प्रदेश का महौल क्या है बिजली कानून बेहुस्ता कोई भी इन्विस्टर अगर आपके प्रदेश में आता है तो सबसे पहले सड़क बिजली और कानून बेहुस्ता यह तीन बहुत महत्मुर्ची होती है दिश्चित तोर पे 16 महीने अगर योगी सब्सकार के हो गए हैं सवाल उठेंगे 6 महीने 7 महीने तक आपसे कोई सवाल नहीं पूछेगा लेकिन अगर हर मोर्चे पे कहीं न कहीं कोई परिसानी है जन्ता को तो सवाल आप ही से पूछा जाएगा और मैं आपको बता रहा हू जी योगी जी एक सरीम आदमी हैं इमानदार है और महनत नी कर रहा है रात दिन महनत कर रहा है लेकिन उनके जो नीचे के मंतरी है और जो अबसर्साही है वो इनको सबल नहीं होने देरे क्योंकि सेंटर पावर खुले हुए हैं दिल्ली से प्येमो से बचा दिया आता है काम पर किसी को भी किसी तरीके की कोई मंशा पर सवाल नहीं है लेकिन जो अफसर शाही है वो कहीं ना कहीं गुमरा करती है और ऐसे कई मामले सामने आये चाहें वो गोरकपुर का बी आडी मामला हो जब बच्चों की मौत का मामला सामने आया उस से एक हफ़ते पहले दो दिन एक दिन पहले मुख्यमंत्री जी वहाँ पर गए भी थे बी आडी हॉस्पिटल में उन्होंने अधिकारियों से पूछा भी कि वहाँ सब ठीक आके तो उन्होंने साफ तोर पर का इसलिए साफ तोर पर है कि अफसर शाई कहीं न कहीं इस पर लगाम लगाने की जरूवत है आलोग जी जिस रोजगार को लेकर कि अगर बात करें तो इन्वेस्टर समिट का वर्तमान सरकार में आयोजन करवाया आप लोगों ने करेंबी करवाया है आला की इतना सकस्सेस नहीं हुआ लेकिन वो तमाम सारी चीज़ें डिपेंड करती है जैसा कि आपकी ट्राफिकींग विवस्था कैसी है Alg और तमाम सारी चीज़ों पर निर्भーー करती है सब चीजें सबसे इस बात को पूछना चाहूंगा अपने वरिष्ट पत्रकार बड़े भीया साथी जो पूछना चाहूंगा कि उन चीजों को इन्हों ने इंवेस्टर समिट में सामिल किया जिनको मानी अखिलेश यादो जी की सरकार में अग्रिमेंट साइन हुआ जो लोग उत्तरप्रदेश की तरफ रुख कर चुके थे उन लोगों को सामिल इनों ने किया जो लोग आलड़ी अरे भाई धिरू भाई अम्वानी आलो की कभी सिस्वर मंद्र किया कि आप लोग इंवेस्टर को क्यों नहीं आम अदृत कर पाए क् जवाब दीजे रहे हैं और जाम सकते हैं मिवेस्टर क थे जबतात ज्याएं मैं आक्टी ऑलती विदू कुर्ची और अंति है धिक विए और विए यहां लूग एक आप लिलूमार्ट शांसंग लाव कि तुनिया शुंए शुनिया अस धुनिया शुनिया शुनिया शुज आलोग जी मैं आपसे पूछ रहा हुआ तरहा हुआ हां मैं अपने नादा हमेर ओपो को जगे अगले सरकार में दिकाई सामसंग को जगे अखिले सरकार में दिकाई लागा को अखिले जी की सरकार में दिया गया लूलु माल उत्तर लगनव में जो बन रहा है वह अलड़ी पैसे पाट साल से बन रहा है ठीक है आपने क्या दिया आपने दिरुभाय अंबानी की जिस पर योजना को दिखाया कि 10,000 क रोड उपिया उत्तर प्रदेश सरकार में उत्तर प्रदेश में इंवस्ट करेंगे आपने जब 7G का उनको एक लाइसेंस जारी कर दिया है तो उनकी तो मजबूरी है कि उत्तर देम में अग्षा जिस गड़्डे की आप बात कर रहा है जिसमें गाड़ी गिरी है जो लोग गाड़ी पर चल रहे थे उनको खुद नहीं आइडिया था क्योंकि वह गूगल मैप से चल रहे थे वह में रोड पर ने चल करके वह सर्विस लेन पर चल रहे थे सर्विस लेन पर काम अधूरा था जिस घड़्डे की बात यह लोग बार बार कर रहा है उस गड़्डे की मैं इसे पूछ रहा हूँ आज लखनाव में वह तो एक्सप्रेस के साइड लेन की बात कर रहा हूं सर उत्तर प्रदेश के राजधानी में कोई असी सड़क नहीं सर आप लोगों ने क्या किया यह देख लिया जब सत्ता पक्ष कहता है कि गीनी पिच पर बैटिंग नहीं ह हो सकती तो यह भी बात सुपाई नहीं जा सकती साइकल ट्रेक की आप लोग जिसकी बात कर रहें उसमें क्या चल ला है देखिये अंशु जी लगता है मुझे बिल्कुल मुझे आप अपनी बात रखिये जो आगरा एक्सप्रेस में पहली बात तो सर्विस लेन पे हुई औ और 17 महिने से उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है क्या 17 महिने में उसको मेंटिनेंस की आवसिकता नहीं है पहली बात प्रधान मंत्री जी जिसका घाटन करके आते वो तो एक महिने के अंदर उसमें गड्डे हो जा रहे हैं तो सवाल तो यह है कि ये भ्रष्टाचा कैसे यहां पर बखुबी फर्द निभाया जा रहा है मैं यहां पर चलिए हम तो नौजवान से बेरोजगारी की बात उत्तर प्रदे सरकार से पूस्ते हैं तो हम सब में बावना होने चाहिए कि रोजगार पर आप लोगों को बल्कि मुझे तो लग रहा है ना अंशु जी अंशु जी और आलोग जी आप लोगों को यह कहना चाहिए कि युवाओं को बल्कि मुझे लगता है कि हम युवाओं की बात करें मुझे इन राजनितिक दलों को सिर्फ और सिर्फ अपनी सियासत करनी है यूपी को लेकर के बात करें जो बिरोजगार साती हैं जो जिने चाहिए एक अदर रोजगार कुछ शुरुबात तो हुई ये कमसे कम विपक्ष की भी नहीं थिकता कभी-कभी यहां पर बेढ़े कि कोशिश तो हुई है एक कोशिश तो हुई है कमसे कम जोड़ दीजे जोड़ दीजे प्रभाद जी से सवाल कर जवाब लेने दीजे और विपक्ष कहना चाहिए कि नहीं हमाम में सभी नंगे हैं कोई भी राजनेतिक दलो हर आदमी अपनी ठुकता है सवाल इस बात का देगे सपा जो अपनी बात कह रही है वह अपना पक्ष रखेगी कांग्रेस अपना रखेगी कांग्रेस तो पिछले 25 साल से यूपी में हैं भी नहीं मेरा यह कहना है कि सरकार कोई भी काम करें जो दिखाई दे अगर हम पांच लाक यूवाओ को रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो वो रोजगार दिखाई भी दे नमबर एक बात नमबर दूसरी बात हम अगर एक कि इनवेश्टर मीट करते हैं सपाने को बंबे में इनवेश्टर मीट की टेकर अगर यूपी में को इनवेश्टर मीट हो रही है हमें उसके परणाम के लिए थोड़ा इंत्यार करना पड़ेगा हम आज से कह रहे हैं वन डिस्टिग वन प्रट की योजना बहुत अच्छी है जेकिन एक बंट अर्गों पर इसमाल पूच रहा हूं जबता प्रबाद जी कि बात पूरे अब एक साथ सब लोग ना बोले प्लीज आप सबसे गुजारिश है अब शुच्छ रहा है यह प्रबाद जी आपने अपने आवास को भूच तोड़ा सा वी राम दे ताकि प्रबाद जी अपनी बात पूरी कर ले मैं सबाद मैं यह कह रहा ता हा ओलोग जी वन बिस्टिग वन प्रोडिक योजना है कई ऐसे दो में जो समात हो रहे थे चाहिए बुनकर दोको चाहिए पीतल दोको चाहिए चौण धोगों अगर कोई सरकार उसको लूड़ाने के लिए अगर योजना दाती है तो हमें उसका स्वाइशत करना चाहिए देगे मैं नहीं कहता हूं अखिदेस ने भी कुछ काम कि पिछले मुलाइम सिंग के कारकाल से मुलाइम सिंग की जब सत्ता गई बायती ने का मैं फ़लाने को जेन भीज़ूंगी प्रश्ट जार में उनकी सरकार पांच साथ चलिए अब योगी सरकार अगर अख्रेश सरकार ने बहुत कुछ ऐसे काम किये हैं जो संदे के घेरे में है योगी सरकार क्यों लोगों को चेर भीज़ ने जितनी बहुत होगी उतना सरकार परच्षी रज्ज्या हो और विपक्ष उड़ाएगा उनकी दिन गर अन्पूरत मजट्ट सारै प्रस्ताव पास करा के मैं तो मिछले बजी साल से सदर को देख रहा हूँ न अगर आप वहस कराना चाहते हैं तो सत्ता पक्ष को भी विपक्ष को सुनना पड़ेगा उनकी जो बहुत एहम सवाल है उन एहम सवाल में मजबूती से जवाब देना पड़ेगा चले समय बहुत कम है बस मैं एक एक फाइनल कमेंट में अन्शु जी आपसे चाहूँगा एक विपक्ष के तौर पर बात करें तो किस तरीके से आप लोग अपनी बात रखेंगे और पूरा सरकार को सहयोग करेंगे ब Hack कर नहीं चलेगा जनता सब देख रहें अ ल chicken कि इस तरीके से विपक्ष पूरी तरीके से क्योंकि अंशु जी ने भी इपनी बात त आ podstaw racist और पूरा जो है एक जोट है जा रहा है उसकी चिंता इनको करनी चाहिए एक एक बैक्ति के मुझ से निवाला चीनने का काम इनों ने करा है और वो विपच्च के चार चुनाओं में दिखा भी चुका है सरकार को जनता ने इनको जवाब दे दिया पहली बार कोई सरकार छे महिने में खारिच कर दी गई य विपच्च इस बात को मजबूती से मानना तो पड़ेगा विपच्च की नाराजगी है सवाल चुकी आम जन से जुड़े हुए इसलिए आपको विपच्च को साथ में लेकर के चलना पड़ेगा सरकार पूरी बातों का जवाब देगी सरकार यहाँ पर तो आज डिबेट में सबने बड़े अच्छे से कह दिया कि विपच्च ने भी का वो सहयोग करेगी सथा पड़ेगी विपच्च को साथ में लेकर के चलेगी मैं प्रभाद चीस से एक final comment चाहूंगा हम सब चाहते हैं क्योंकि आपने भी का ये घूम पिरके जनता की कमाई होती है और अगर बेहतर चर्चा होती है स्वस्थ मुद्धों पर तो कहीं न कहीं एक स्वस्थ लोक तंत्र की जो परमपरा ये भी आगे बढ़ाती है बख्ष में जब मुफंत्री अपने कुर्सी में होता है नेदा सब्धों और अपोईशन पार्टी के जो नेदा परमपर्ष हैं वो बात को जब रखते हैं तो वहां पीछे से जो बिधायक हंगामा कर देते हैं या चाहिए बख्ष क्यों जा सब्तर प्षक्यों मुफंत्री से अगर कोई सवाल किया जा रहा है तो अच्छा होगी सब्सरी कारमंत्री और मुफंत्री उसको गंभीता से जवाद दें और बख्ष को सुने अगर सदन में चड़ते के बिधान सबाद्दक्ष एक पत्रगा और अगर ये सदन नहीं चलेगा तो हम लोग एक तरीके से जटा के संग छलावा कर रहे हैं तो मेरा ये मानना है कि सदन में परंपरा अच्छी हो एक स्वस्थ परंपरा की तरह सदन चले अपनी बात बख्ष रखे और सब्ता पक्ष उसमें काम करे और गरीब जटा के अगली बार करेंगे तो शायद इस पर करें कि हम लोग कुछ मुदल पर चर्चा हुई और एक स्वस्त बहस होई तबी मुझे लगता है कि हमारी जो डिवेट है वो भी एक सार्थक बड़ी बहस हुई फिलाल आप सब मैमानों का बहुत बहुत शुक्रिया अमित जी आपका तो दिवरिया कांड कानून विवस्था किसानों की बधाली जैसे तमाम मुद्दों पर विबख सरकार को खेरने के लिए एक जूट है मानसुन सद्र की अबदी कम रखने पर विरोधी दल पहले ही नाराज की जता जोगे लेकिन कल का दिन देखना दिल्चस्प होगा याराज झाल